सातवीं JPSC परीक्षा के मामले में हर दिन एक नया खुलासा हो रहा है। आज छात्रों के और जो टीचर हैं उनके समूह ने एक नया खुलासा किया है और नया खुलासा ये है कि जो ICN India private limited company, इनका दावा है कि यही कंपनी यहाँ पर JPSC के परीक्षा का आयोजन कर रही थी और इस कंपनी पर बिहार में जो है रोक लगा दी गई है, इसे ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है, फिर भी उसे काम दिया गया है। दूसरा एक खुलासा इन्होंने किया है कि जो सीरियल नंबर अब तक बात सामने आ रही थी कि लोहरदगा और साहेबगंज जिला के अभ्यर्थी सीरियल नंबर से पास किए हैं, अब इनका दावा है कि लोहरदगा के भी अभ्यर्थी सीरियल नंबर से पास किए हैं, गुमला के, गुमला के पास किए हैं। तो ये जो आप बता रहे हैं कि ICN India private limited company ये क्वेश्चन तैयार करने का काम पहले बिहार में कर रही थी।
बिहार में करती थी और बिहार में सिपाही से लेकर उच्च स्तरीय परीक्षा भी ये लेती थी। तो कंपनी पर कई प्रकार के आरोप थे, इसके बाद एफआईआर हुआ, इस भी कॉपी हमने दिया है और इसके बाद हाईकोर्ट में भी मामला गया और बिहार सरकार ने फिर इसको ब्लैक लिस्टेड किया कि आप यहाँ पर काम नहीं कर सकते हैं। और फिर हमारे पास ये पूरी पक्की जानकारी आई कि इसी कंपनी ने JPSC की क्वेश्चन की जिम्मेवारी ली थी। तो आ, मतलब ये भी खबर आती है, जो भी अभी वो तो हमारे पास सबूत नहीं है, लेकिन खबर ये आती है कि एजेंसी ने अपने माध्यम से ही इस प्रकार से परीक्षा लिया है कि इसमें इतनी गड़बड़ी हुई है, जो सीरियल वाइज रोल नंबर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इसके लिए हमारा मानना है कि एजेंसी जिम्मेवार है और इस पर जांच करने की ज़रूरत है कि एजेंसी ने क्या, जैसे आज यूपी में हुआ कि एक कंपनी को ठेका मिला और उसने पांच कंपनी को दूसरा ठेका दे दिया, तो पैसा कमाने के लिए कंपनी ने क्या की, किया कि एक लाख दो लाख में क्वेश्चन वायरल कर दिया और जो खुलासा हुआ उत्तर प्रदेश में, हमें लगता है कि उससे बड़ा खुलासा jharkhand में भी होगा अगर इस कंपनी पर जांच किया जाए तो।
अच्छा, ये आईसीएन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड जैसा कि आप बता रहे हैं कि JPSC का जो परीक्षा आयोजन करा रही है, ये पहली बार ये 7th jpsc या इससे पहले भी यही यहाँ पर?
नहीं, jharkhand में ये हमारी जानकारी में है कि JPSC के लिए इसको दिया गया, इसके पहले नहीं दिया गया था, जो हम तक जानकारी है कि ये JPSC का एग्जाम के लिए इनको दिया गया है कॉन्ट्रैक्ट कि आप लीजिए।
और ये कंपनी ब्लैक लिस्टेड हो गई है 2019, एफआईआर भी दर्ज है।
19 में ब्लैक लिस्टेड एफआईआर दर्ज है, वहाँ की डीजीपी की भी चिट्ठी है कि इसको काम नहीं मिलना चाहिए। इवन कि माननीय पटना उच्च न्यायालय ने इस कंपनी को बोला, कंपनी के जो मालिक इसमें नाम दिया हुआ है अरुण कुमार सिंह समथिंग है, उन्होंने बेल भी लिया है इस पर, इस मामले पर कि वो ब्लैक लिस्टेड हुए, उनके ऊपर गबन का भी आरोप लगा, ये भी आरोप है उनके ऊपर कि 14-15 करोड़ का उन्होंने गबन कर दिया क्वेश्चन छापने के नाम पर।
मामला ये वित्तीय अनियमितता का था या फिर क्वेश्चन आउट वगैरह?
देखिए, वित्तीय अनियमितता के साथ इनके ऊपर में क्वेश्चंस को लेकर के भी था कि ये क्वेश्चन हेरफेर भी करते थे, तो दोनों चीज पर हुआ था। तो अभी तो ये यहाँ के हमें लगता है कि JPSC को सोचना चाहिए था कि जब आप इतना बड़ा एग्जाम ले रहे हैं तो उसमें ऐसी दागी को लेने की क्या जरूरत है, इतने लोग काम कर रहे हैं तो आप चुन चुन करके दागी को क्यों ला रहे हैं? तो ये तो बड़ा प्रश्न उठ ही जाता है, जांच का विषय तो हो जाता है।
आप अब इसे लेकर कहाँ जाइएगा?
देखिए, ये अभी अमिताभ चौधरी जी से भी इस पर मिला जाएगा और माननीय राज्यपाल महोदय से आज हमारे कई मित्र मिलने भी गए थे और हम लोग उनसे फिर से एक बार जाकर के मिलेंगे और इस मामले को तर्कपूर्ण तरीके से रखा जाएगा। और जो हमें लगता है कि सही है, सरयू राय जी को हमने ये पूरा मामला दिया है और मुख्यमंत्री जी से भी सरयू राय जी की बातचीत हुई है इस पर।
दूसरा एक जो बता रहे थे कि गुमला में
जी देखिए, ये हमने बताया था कि अभी तक जो लगातार मीडिया में आ रहा है कि साहिबगंज, लातेहार और लोहरदगा में क्रमवार तरीके से पास हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे देखिए गुमला का जो ये पतरी सेंटर है तो इसमें भी आप देखें तो आपको क्रमवार नजर आएगा। आप ऊपर से नीचे तक देखिए तो क्रमवार नजर आएगा।
अठहत्तर, उनासी, अस्सी, इक्यासी, बेरासी, चौरासी, सतासी, अठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बिरानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, सौ और फिर एक दो।
जी, तो ये इसमें से एक कैंडिडेट जो हमारा ये जो हमारी सोर्स है उसमें देखिए एक कैंडिडेट का हमने यहाँ पर नंबर दिया है जो उस दिन परीक्षा में एब्सेंट थे।
ये नब्बे जिनका ये एग्जाम ही नहीं दी,
जी जी, और लेकिन एग्जाम नहीं दिए थे, जो हमें तक जानकारी, देखिए साइन होता है और वो JPSC के पास नियम के मुताबिक जाता है और उसके आगे और पीछे कैंडिडेट रहते हैं। जो कैंडिडेट इनके आगे पीछे थे दोनों बैंक के अधिकारी हैं और वो दोनों संजोग से हमारे यहाँ से पहले पढ़े हुए हैं और पढ़ने के बाद आज पोस्टिंग है उस गुमला में। हम फिलहाल कुछ कॉन्फिडेंशियल कारण से बैंक का नाम आपको नहीं बताएंगे और अधिकारी का नाम नहीं बताएंगे।
मतलब नवासी और इक्यानवे।
जी जी, तो जब बीच के
वो लोग बताए कि वो बेंच जो है खाली था,
जी वो खाली था और सेकंड फर्स्ट दोनों में खाली था। फिर जब रिजल्ट आता है तो नाम हो जाता है। फिर वहाँ जो इन्विजिलेटर थे हम ने कोशिश करके उनका भी पता किया जो उस दिन वहाँ पर थे, तो उन्होंने भी बताया कि नहीं ये कैंडिडेट एब्सेंट था। हालांकि इसमें सिग्नेचर वाली जो फाइल होती है जी, तो वो चला जाता है JPSC को।
इन्विजिलेटर वगैरह जो साइन कर,
तो इस पर देखिए कंप्लीट जांच का, इसके अलावा आ, मैं मतलब आपकी फॉलोअप की टीम को बताना चाहेंगे कि ये इसके अलावा दो सेंटर और हैं, एक सरायकेला में, एक जमशेदपुर का है, जहां पर भी इसी प्रकार का मामला है। लेकिन हमें ये डर है कि सारी चीज़ों को अगर बताया जाए तो जैसा JPSC का अभी तक का रिकॉर्ड रहा और कर रहे कि वो अपना गलती को तुरंत सुधारते हैं। अगर मान लीजिए कि रोल नंबर हमने बताया तो ये कोशिश कर सकते हैं कि कैंडिडेट को बुला करके साइन करवा लेंगे उससे, तो हम तो खाली हो जाएंगे। इसलिए हमने दो सेंटर को भी कॉन्फिडेंशियल रखा जो राज्यपाल महोदय को देंगे।
दो और सेंटर हैं जहां पर अब्सेंट थे और
जी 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 जी, तो वो हम अभी इस वक्त यहाँ नहीं दे रहे, ये राज्यपाल महोदय के पास जाएगा, सरयू राय जी को हमने दिया है ये। और चूंकि JPSC को सुधारने का मौका नहीं मिले, अगर वो सारा क्लू हम दे देते हैं और सुधार लेगी तो फिर तो सब कोई बोलेगा फॉल्स डॉक्यूमेंट्स है। जो आज हो रहा है कि जो कम नंबर वाले को पास किए हैं तो उसको तो बुला के साइन करवा रहे हैं, चूंकि मीडिया नहीं रहता तो साइन करवा लेते, या लोग उस समय मीडिया के इसमें फंस गए, वो बता दिए कि हमसे साइन करवाने बुलाया था।
कल तो कई लोगों को पीछे गेट से निकाला गया। तो ये जो JPSC कर रही है, देखिए ये अपनी, हम ये नहीं बोले कि JPSC के चेयरमैन जाके किए हैं, लेकिन टीम के लीडर वो हैं। जैसे क्राइम होता है तो एसपी को जवाब देना पड़ता है, तो चेयरमैन के ऊपर तो आरोप लगेगा, उनको इस पर जांच करना चाहिए। और एक तर्क, देखिए एक चीज हमें भी बोलेंगे कि जब टीम हमारी जाती है, डेलीगेट्स जाते हैं, तो उसमें ऐसे लोगों को भी लेकर के जाया जाए जो वहाँ पर तर्क दे पाए। मतलब हमने जो देखा अभी तक, जो डेलीगेट्स जाते हैं वो जाने के लिए पूरा वहाँ पर एक प्रकार के प्रधानमंत्री बनेंगे वाला स्कीम होता है। तो वो चीज़ अगर हो कि जो लोग तर्क दे पाए, जिनके पास सबूत होता है, तो अगर आप उनको लेकर के जाते हैं तो हमें लगता है कि अच्छी बात होगी। और आपकी बात सटीक तरीके से, जैसे आपके पास अगर सबूत है, आप जितना अच्छा तरीके से किसी को बताइएगा वो दूसरा व्यक्ति भी नहीं कर सकता है। जैसे आपके सवाल काफ़ी मतलब घुमा करके हैं, तो अगर हमने इसको लाया है तो हम आपको बता सकते हैं। तो वो चीज़ आगे भी हम लोग कोशिश करेंगे और जो टीम है हमारी वो आगे काम कर रही है।
बिल्कुल, देखिए JPSC मामले में हर दिन एक नया खुलासा हो रहा है और यही वजह है कि जब JPSC बुलाती है प्रूफ देने के लिए, जब छात्र वहाँ प्रूफ देने जाते हैं, प्रूफ देकर लौटते हैं, तब तक नया प्रूफ मिल जाता है। और आज ही राज्यपाल से जो है अभ्यर्थी लोग मिले हैं और उसके बाद फिर एक नया खुलासा हो रहा है कि एक तो जो कंपनी है जो क्वेश्चन तैयार की थी वो ब्लैक लिस्टेड है और दूसरा गुमला में सीरियल नंबर से पास किए और जो छात्र परीक्षा में उपस्थित नहीं थे वो भी पास कर गए। गुलाम जी, एक के बाद एक नए खुलासे हो रहे हैं। अच्छा सफीम जी, तो क्या लगता है कि ये परीक्षा अब रद्द होगी, चूंकि आज तो राज्यपाल से भी अभ्यर्थी लोग मिले?
बिल्कुल रद्द होना चाहिए और सुधार होना चाहिए। पारदर्शिता की अभाव दिखती है और गड़बड़ियां सामने लगातार आ रही है। आंदोलन काफ़ी लंबे समय से, सवा महीने से आंदोलन चल रहा है। सरकार और हमारे तो सबसे ज़्यादा है कि मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी को गुमराह किया जा रहा है। मुख्यमंत्री जी, उनको हम कहना चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से कि उनको गुमराह किया जा रहा है। उनको जो है, उनके जो सलाहकार हैं, उन, उन्होंने उनको हाईजेक करके रखा हुआ है। उन्हें इस पर ध्यान देना चाहिए कि ये असली इसके जिम्मेवार कौन है। ये सदस्य, अध्यक्ष या पदाधिकारी के साथ साथ उनके जो सलाहकार हैं, जैसे कि पिंटू जी हैं या सुनील श्रीवास्तव जी हैं या आपका पांडे जी हैं, विनोद पांडे जी या भट्टाचार्य जी हैं, हमें संदेह है। और जो लगातार उनका जो सुर्खियों में रहते हैं, ये उनका विधानसभा से पीके मिश्रा जी, पंकज मिश्रा जी, तो ये हमें लगता है कि और काफ़ी सोर्स से पता चलता है कि यही लोग जो हैं वास्तविक में इनको सही चीज़ बताने में इनको नहीं बता पाते हैं, वो छुपा के रखते हैं और इनको इतनी बुरी स्थिति में ला रहे हैं, ये बदनाम होते जा रहे हैं और ये बहुत बड़ा विडंबना है। उनको समझना चाहिए, jharkhand के एक अभी मुखिया हैं और युवाओं का वो एक चेहरा है, उनको समय रहते इस पर संज्ञान लेने का सख्त आवश्यकता है। उन्होंने कहा था कि jpsc का हिस्ट्री और ज्योग्राफी हमें पता है, तो हमें लगता है कि उन्हें हिस्ट्री ज्योग्राफी पता है, लेकिन उन्हें एक चीज़ पता नहीं है, jpsc का केमिस्ट्री उन्हें पता नहीं है कि इसका रिएक्शन क्या होता है, क्योंकि छठी, पांचवीं और छठी jpsc का रिएक्शन में पिछला रघुबर सरकार नष्ट हो गई थी। हमें डर है इस बात का कि कहीं हेमंत सरकार जो है सातवीं से ये दसवीं jpsc में ही नष्ट ना हो जाए।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.